दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आपने ट्यून किया है civil engineering support. दोस्तों हमारे चैनल का मकसद ही है आपको आपके सपने के महल यानी कि आपका सुंदर सुरक्षित आकर्षक घर तक पहुंचाना। और घर बनाने से पहले हमारे चैनल पे अगर विजिट करते हैं आप तो हर तरह की जानकारी जो है वो आपको मिल जाती है। फिलहाल मैं आपको एक साइट पर लाया हूँ और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ये जो ring है जिसको स्ट्रिप्स भी बोलते हैं उसकी दूरी कितनी होनी चाहिए। बहुत से लोगों में गलत धारणा है कि बहुत ज़्यादा जो है वो नज़दीक नज़दीक अगर ये ring लगाते हैं तो बहुत फ़ायदा होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये जो है वो 12 mm का sariya में ring बांधा गया है, 8 mm का। और दोस्तों आपको मैं बता दूं कि इसका जो distance इंजीनियर होने के नाते बहुत ही मैटर करता है। ये 12 mm का जिंदल TMT लगा हुआ है, आप ये देख रहे हैं 12 mm का है। कोई भी अगर आपके पास piller है तो उसका ये स्ट्रिप्स का जो distance होता है बहुत बड़ा जो है वो रोल प्ले करता है। दोस्त जानकारी के लिए आपको अगर बता दूं, अगर आपका घर 3 मंजिला तक जाने वाला है तो दोस्तों इसकी जो साइज होगी, इसका जो distance होगा एक ring से दूसरे ring में 6 इंच का रखना होगा। और अगर आपको कम जाने हैं तो मैक्सिमम जो है वो इसे 8 इंच आप रख सकते हैं। उससे ज़्यादा अगर रखिएगा तो आपका जो है वो थोड़ा सा दिक्कत होगा। चूँकि piller है, सारा जो घर का बोझ है, सारा जो घर का भार है, यही संभालने वाला है। अगर इससे अच्छे तरीके से अच्छे नियम के अनुसार या फिर मजबूत नहीं बनाइएगा तो आपका घर जो है वो बहुत अच्छा, बहुत सुरक्षित जो है वो नहीं होगा। दोस्तों अलग अलग साइट पे अलग अलग चीज़ें जो है वो सीखने को मिलती है और मैं डेली आपको कम से कम 2 वीडियोज़ आप तक पहुंचा रहा हूं ताकि आप देखें, सीखें और गलती जो जिसने किया है उस गलती को दोहराए नहीं, बल्कि आप सीखें और अपना घर जब बनाएं तो उससे अच्छा, आकर्षक और उससे भी ज़्यादा सुरक्षित बनाएं। हर दिन कुछ ना कुछ मैं आपको सिखाता हूं, आपके लिए कुछ नया लाता हूं। तो इस वीडियो में भी आपने सीखा कि एक स्ट्रिप से दूसरे स्ट्रिप की दूरी कितनी होनी चाहिए, तो आंसर है 6 से 8 इंच। धन्यवाद।